2019 लोकसभा चुनावों को लेकर चुनाव आयोग की एक टीम चमोली पहुँची, जहाँ पर उन्होंने मतगणना स्थल पर पहुंचकर व्यवस्थाओं का निरीक्षण किया। आपको बता दें, उत्तराखंड में 11 अप्रैल से चुनाव होने हैं और चुनाव आयोग तैयारियों में जुटा हुआ है और मतगणना स्थल का निरीक्षण यहाँ पर किया गया है। तैयारियों का जायजा लेने के लिए एक पूरी टीम चमोली पहुँची और मतगणना स्थल का जायजा लिया गया है। चुनाव आयोग की टीम जो है वो चमोली में पहुँची है। तो ये तस्वीरें आप देख रहे हैं, तैयारियों का जायजा लिया गया है, किस तरीके की तैयारियाँ हैं, क्योंकि 11 अप्रैल को उत्तराखंड में पहले चरण में चुनाव होने हैं और ऐसे में मतगणना स्थल का निरीक्षण चुनाव आयोग की टीम ने किया है। मतगणना स्थल पर पहुँचे हैं चुनाव आयोग की टीम, तस्वीरें भी आप देख रहे हैं, चमोली की तस्वीरें हैं। चुनाव आयोग की टीम चमोली में पहुँची है और मतगणना स्थल का जायजा लिया है। लोकसभा चुनाव बेहद नजदीक है और उत्तराखंड की अगर हम बात करें तो उत्तराखंड में पहले चरण में ही चुनाव होने हैं। 11 अप्रैल को उत्तराखंड में चुनाव होने हैं, तो मतगणना स्थल पर किस तरीके की सुरक्षा व्यवस्था है और किस तरीके से पारदर्शिता से चुनाव होंगे और मतगणना होगी, मतगणना 23 मई को होगी, लेकिन मतदान की अगर हम बात की जाए तो मतदान जो है वो 11 अप्रैल को होना है और तैयारियाँ मुकम्मल कर ली गई है। एक टीम चुनाव आयोग की पहुँची है चमोली में।